So hello friends, welcome back to your channel. तो AIIMS BSc NURSING के प्रिपरेशन के लिए आज हम लाए हैं वीडियो नंबर सिक्स और आज हम डील करेंगे बायोलॉजी के इंपॉर्टेंट मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस। ये क्वेश्चंस हम पूरी अच्छी तरीके से डिस्कस करेंगे, जैसे अगल बगल के कोई भी क्वेश्चन आए आप आसानी से सॉल्व कर सकें। इसके पहले अगर आपको वीडियो देखने हैं तो वीडियो के ऊपर देखिए एक लिंक आ रहा है, उस पर आप क्लिक करेंगे तो अभी तक के पीछे के सारे प्रिपरेशन के बायोलॉजी के वीडियोज आप देख सकते हैं। साथ ही साथ हमारा टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, उसको भी आप ज्वाइन कर लीजिए और सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे चैनल को, क्योंकि हमारा फोकस रहेगा कि AIIMS BSc NURSING में केमिस्ट्री, बायोलॉजी, जीके जैसे पोर्शंस को हम पूरी तरीके से कंप्लीट करें। तो आइए चलते हैं सीधे आज के वीडियो की तरफ,
हमारा मोटिवेशन बना रहे। तो क्वेश्चन नंबर वन कह रहा है कि ब्रायोफाइट्स आर एम्फीबियंस because, तो एम्फीबियंस क्या होते हैं? जो वाटर और लैंड दोनों पे रहते हैं। तो कह रहा है ब्रायोफाइट्स जो होते हैं वो एम्फीबियंस होते हैं, क्यों? They can move like amphibian, क्या वो चल सकते हैं एम्फीबियन की तरह? दे आर मोस्टली एक्वेटिक, क्या वो पानी में ज़्यादातर पाए जाते हैं? They occur in damp places, जो डैम या गीली जगह होती है वहां पाए जाते हैं। कि they require a layer of water for carrying out sexual reproduction. तो जो ऑप्शन सही है वो है option number D, they require a layer of water for carrying out sexual reproduction. तो एम्फीबियंस के लिए क्या है, वाटर और लैंड दोनों जरूरी है। तो ब्रायोफाइट से क्या होता है कि इनका जो वेजिटेटिव फेज होता है, वेजिटेटिव फेज होता है ये होता है लैंड पे, ठीक है, लेकिन जो रिप्रोडक्टिव फेज होता है उनके लिए, उसके लिए इनको लेयर ऑफ वाटर चाहिए होता है। तो वाटर और लैंड क्योंकि दोनों में रहते हैं इसीलिए ब्रायोफाइट्स को एम्फीबियंस की कैटेगरी में रखा जाता है। क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं, who is known as the father of taxonomy. तो फादर ऑफ टैक्सोनॉमी किसे कहते हैं? कार्ल लिनियस को कहते हैं, जोहान रे को कहते हैं, मेंडेल को कहते हैं कि टी एच मॉर्गन को कहते हैं? क्या ऑप्शन सही है इसका? Option number A, Carl Linnaeus. Linnaeus ji को फादर ऑफ टैक्सोनॉमी कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए, artificial system of classification of plants was first propose by. तो आर्टिफिशियल सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन जो प्लांट का किया गया था उसको सबसे पहले किसने दिया था? बेंथम एंड हुकर ने, एंगलर एंड प्रेंटी ने, लिनियस जी ने जो कि फादर ऑफ टैक्सोनॉमी कहे जाते हैं, कि थियोफ्रेस्टस ने? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, थियोफ्रेस्टस। तो थियोफ्रेस्टस ने सबसे पहले artificial system of classification of plant propose किया था। नंबर फोर देखिए, फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन बहुत फेमस नाम है। तो फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन किसने प्रपोज किया था? It was propose by Hooker, Huxley, Whittaker कि थियोफ्रेस्टस। तो इसका सही आंसर है विटेकर। तो विटेकर ने फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन सबसे पहले प्रपोज किया था। नंबर फाइव देखिए, थोड़ा हट के, which one of the following shows maximum genetic diversity in India. तो इसमें से ऐसा कौन सा क्रॉप है जो सबसे ज्यादा जेनेटिक डाइवर्सिटी शो करता है, सबसे ज्यादा वेरिएंट्स है इसमें। ग्राउंडनट है, राइस है, मेज है कि मैंगो है? इसका सही आंसर है राइस। तो राइस में सबसे ज्यादा जेनेटिक डाइवर्सिटी है इंडिया में। नंबर सिक्स देखिए, अगर अगर बहुत फेमस है, is obtained from किससे मिलता है? जेलेडियम से, स्पायरोगायरा से, नॉस्टॉक से कि एग्रोबैक्टीरियम, किससे मिलता है? तो अगर अगर मिलता है जेलेडियम से। अगर अगर क्या है? अगर अगर जो होता है ये एक पॉलीसैकेराइड है। क्या है? पॉलीसैकेराइड, याद रखिएगा। और ये पॉलीसैकेराइड किससे मिलता है? रेड एल्गे से। किससे मिलता है? Red algae. और प्रोमिनेंट जो थ्री रेड एल्गे जिससे मिलता है उसका नाम है जेलेडियम पहला, दूसरा है जिजार्टिना और तीसरा है ग्रेसिलेरिया। तो इन तीनों ही स्पीशीज से ये पॉलीसैकेराइड मिलता है, तीनों ही रेड एल्गे हैं। और जो मिलता है रेड एल्गे से इसको कहते हैं अगर अगर। ओके, नंबर सेवन देखिए, prokaryotes are member of which kingdom? तो प्रोकैरियोट्स के किस किंगडम कैटेगरी में आते हैं? प्रोटिस्टा में आते हैं, प्लांटे में आते हैं, एनिमेलिया में आते हैं कि मोनेरा में आते हैं? सही आंसर क्या है? सही आंसर है मोनेरा में आते हैं। तो prokaryotes come under the category of Monera. Question number eight देखिए, बायोडाइवर्सिटी एक्ट है एक इंडिया का, जिसे कहते हैं बायोडाइवर्सिटी एक्ट ऑफ इंडिया। क्या कहता है? Biodiversity act of India for not allowing any foreigner to exploit Indian biodiversity, किस ईयर में पास हुआ था? तो क्वेश्चन ये है कि बायोडाइवर्सिटी एक्ट किस ईयर में पास हुआ था? बायोडाइवर्सिटी एक्ट से क्या होता है? बायोडाइवर्सिटी एक्ट एक एक्ट है जिसके थ्रू कोई भी फॉरेनर, बाहर का आदमी, इंडिया की बायोडाइवर्सिटी को एक्सप्लॉइट नहीं कर सकता, अपने पर्पस यूज नहीं कर सकता बिना परमिशन के। तो वो कब पास हुआ था? 96 में, 2006 में, 2002 में कि 1992 में? तो ये पास हुआ था 2002 में। Biodiversity act of India was passed in 2002, 2002 में पास हुआ ये एक्ट। ये कुछ अलग टाइप का क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 9 कह रहा है which of the following reason, which of the following is the reason for greater biological diversity of tropical region. तो जो ट्रॉपिकल रीजन में ज्यादा बायोडाइवर्सिटी पाई जाती है, इसका क्या रीजन है? Which of the following is the reason for the greater biological diversity of tropical region. तो ऑप्शन दे रहा है कि ट्रॉपिकल लैटिट्यूड्स जो होते हैं they have remained undisturbed for millions of years. मतलब इनका कहना है कि जो ट्रॉपिकल लैटिट्यूड्स हैं इनमें कोई डिस्टर्बेंस नहीं हुआ और हमेशा से एक जैसे मेंटेन है, पहला ऑप्शन दे रहा है। दूसरा ऑप्शन है tropical environments are less seasonal, relatively more constant and predictable. तो मतलब ये कह रहे हैं कि ट्रॉपिकल एनवायरनमेंट में ज़्यादातर सीजनल होते हैं, ज़्यादा मतलब चेंजेस नहीं होते, कांस्टेंट रहते हैं और पता रहता है कि कब कौन सा मौसम आने वाला है। और ऑप्शन नंबर सी है कि more solar energy is available in the tropics resulting in higher productivity. तीसरा ये कह रहा है कि सोलर एनर्जी क्योंकि वहाँ इक्वेटर के पास पड़ता है तो ज़्यादा सोलर सन की रेज पड़ती है, सोलर एनर्जी ज़्यादा मिलेगी, इसलिए प्रोडक्टिविटी हाई है, कि ऑल ऑफ these. तो इसका सही आंसर क्या है? इसका सही आंसर ऑल ऑफ these. ये चारों ही वजह है जिसकी वजह से ग्रेटर बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी, ज़्यादा डाइवर्सिटी ट्रॉपिकल रीजन मिलती है। अनडिस्टर्ब भी रहे हैं, सीजनल कम है, ज़्यादातर कांस्टेंट है और सोलर एनर्जी भी ज़्यादा मिलती है। क्वेश्चन नंबर टेन देखिए, बुक का नाम है स्पीशीज प्लानेटेरम या जेनरा प्लानेटेरम। ये किसने लिखी थी? ये बुक किसने लिखी थी? स्पीशीज प्लानेटेरम जो पहले जेनरा प्लानेटेरम भी थी, ये किसने लिखी थी? लिनियस लिखी थी, मेंडल ने लिखी थी, कि डार्विन ने लिखी थी, कि मॉर्गन ने लिखी थी? चारों ही महान हस्ती हैं। जिन्होंने ये किताब लिखी वो है लिनियस जी। तो स्पीशीज प्लांटेरम लिखी है लिनियस ने, जो कि फादर ऑफ टेक्सोनॉमी भी कहे जाते हैं। नंबर इलेवन देखिए, इस तरह की क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लीजिएगा, जरूरी नहीं ऐसा है, इस टाइप का क्वेश्चन भी आ सकता है। In which of the following groups, इसमें से कौन सा ग्रुप ऐसा है would you place a plant, एक ऐसे प्लांट को प्लेस करेंगे which has vascular tissues, embryo and produce seeds. तो अगर कोई प्लांट है जिसके अंदर वैस्कुलर टिश्यू भी है, ओके, एम्ब्रियो भी है और सीड भी प्रोड्यूस करता है, तो किस कैटेगरी में आएगा? वही कह रहा है in which of the following groups would you place a plant which has vascular tissue, embryo and produce seeds. ये तीनों चीज होनी चाहिए, vascular tissue, embryo, produce seeds. तो ब्रायोफाइट्स होंगे क्या वो, जिम्नोस्पर्म्स होंगे, फंजाई में कैटेगरी में आएंगे, टेरिडोफाइट्स में आएंगे। सही आंसर क्या है इसका? इसका बेस्ट आंसर है, इसका बेस्ट आंसर क्या है? इसका बेस्ट आंसर है जिम्नोस्पर्म्स। ये आते हैं जिम्नोस्पर्म्स की कैटेगरी में। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखिए, बायोसिस्टमैटिक्स और द न्यू टर्म या कहिए कि new systematics was introduced by. तो बायोसिस्टमैटिक्स कहिए या न्यू सिस्टमैटिक्स कहिए, ये किसने इंट्रोड्यूस किया था? जूलियन हक्सली ने, लिनेयस ने, बेंथम एंड हुकर ने कि डार्विन ने? तो इसका सही आंसर क्या है? इसका सही आंसर है जूलियन हक्सली, जिनको सर जूलियन हक्सली भी कहते हैं। इन्होंने न्यू सिस्टमैटिक्स या बायोसिस्टमैटिक्स टर्म इंट्रोड्यूस किया था साइंस में। नंबर थर्टीन, एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इस तरह के क्वेश्चन अच्छे चांसेस होते हैं आने की। There are four major causes of accelerated, accelerated मतलब तेज, रेट्स ऑफ स्पीशीज एक्सटिंक्शन। तो ये कह रहे हैं कि चार मेजर कॉजेज हैं, फोर मेजर कॉजेज हैं कि फास्टर रेट से स्पीशीज एक्सटिंक्ट हो रहे हैं, मतलब खत्म होते जा रहे हैं। और उन चारों मेजर कॉजेज को कहा जाता है द इविल क्वार्टेट। ठीक है, इसको कहा जाता है द इविल क्वार्टेट. ये चार मेजर रीजन है जिसको हम इविल क्वार्टेट कहते हैं। तो कह रहे हैं which of the following is not a part of evil quartet. तो कह रहे हैं कि इन चारों में से कौन ऐसा है जो इस इविल क्वार्टेट का पार्ट नहीं है। क्वेश्चन समझिए, इन्होंने कह रहे हैं कि चार मेजर कॉजेज हैं जिसकी वजह से स्पीशीज एक्सटिंक्ट होती हैं और इन चार कॉजेज को मिला कहते हैं द इविल क्वार्टेट. क्वार्टर मतलब चार होता है, इसलिए क्वार्टेट कहते हैं। अब ये कह रहे हैं इन चारों ऑप्शन में ऐसा कौन सा है जो इस क्वार्टर का पार्ट नहीं है, उन चारों में से पार्ट नहीं है। ऑप्शन दिया है ओवर एक्सप्लॉयटेशन, पॉल्यूशन, को एक्सटेंशन की एलियन स्पीशीज इन्वेजन। तो देखिए पहले इसका सही आंसर जानिए, सही आंसर है पॉल्यूशन।
पॉल्यूशन इसका पार्ट नहीं है, तो एक्सटिंक्शन पॉल्यूशन से नहीं होगा, ओवर एक्सप्लॉयटेशन से होगा, को एक्सटिंक्शन से होगा, एलियन स्पीशीज इन्वेजन से होगा, और चौथा होता है हैबिटेट लॉस या फ्रेगमेंटेशन, हैबिटेट लॉस या फ्रैगमेंटेशन, फ्रैगमेंटेशन, ठीक है। तो इविल क्वार्टेट में क्या क्या आते हैं? ओवर एक्सप्लॉयटेशन आता है, को एक्सटिंक्शन आता है, एलियन स्पीशीज इन्वेजन आता है, और हैबिटेट लॉस या फ्रेगमेंटेशन कहते हैं, दोनों एक ही चीज है, वो आता है। पॉल्यूशन नहीं आता, ठीक है। तो इविल क्वार्टेट भी आप याद कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 14 देखिए, एंडेमिज्म रिफर्स टू, तो कह रहा है एंडेमिज्म क्या होता है? एंडेमिक भी कहते हैं ना कि स्पीशीज एंडेमिक है, तो एंडेमिज्म किसे कहते हैं? स्पीशीज कंफाइंड मतलब केंद्रित हैं या लिमिटेड हैं to that region and not found anywhere else, मतलब ऐसी स्पीशीज जो एक पर्टिकुलर रीजन में कंफाइंड है वहीं पाई जाती है और कहीं और नहीं पाई जाती, क्या इसे कहते हैं endemism? Species confined to that region and also found elsewhere, ये कह रहे हैं क्या स्पीशीज वो जो किसी रीजन में ही पाई जाती हैं और इसके अलावा और जगह भी पाई जाती हैं, या स्पीशीज ऑफ ऑल वेराइटीज को एंडेमिज्म कहते हैं या ऑल ऑफ these. तो इसका सही आंसर क्या है? एंडेमिज्म है ए। ऐसी स्पीशीज जो केवल कुछ सही जगह पे, कुछ ही इंपॉर्टेंट जगह पे पाई जाती हैं और और जगह नहीं पाई जाती, तो ऐसी स्पीशीज को एंडेमिक स्पीशीज कहते हैं और एंडेमिज्म से ये रेफर किया जाता है। नंबर 15 देखिए, ये भी क्वेश्चन है, when a species become extinct, जब कोई स्पीशीज एक्सटिंक्ट खत्म हो जाती है, the plant and animal species associated with it, जो प्लांट या एनिमल उसके साथ ग्रो कर रहा होता है, जैसे कोई स्पीशीज खत्म हो गई और उसके साथ एक कोई प्लांट या एनिमल जुड़ा हुआ था, ठीक है, ऑल्सो बिकम एक्सटिंक्ट, उसके खत्म होने से वो भी एक्सटिंक्ट हो गया इन एन ऑब्लिगेटरी वे, तो इस फिनोमेना को क्या कहते हैं? मतलब एक स्पीशीज एक्सटिंक्ट हुई और उसके साथ साथ उससे जुड़ा हुआ प्लांट और एनिमल स्पीशीज भी एक्सटिंक्ट हो गया, तो इस फिनोमेना को क्या कहते हैं? जैसे इंग्लिश में कह रहा हूँ, when a species become extinct the plant and animal species associated with it, जो जुड़ा हुआ है, it also becomes extinct in an obligatory way. This phenomena क्या कहते हैं? फ्रेगमेंटेशन कहते हैं, को एक्सटिंक्शन कहते हैं, एलियन स्पीशीज इन्वेशन के हैबिटेट लॉस, ठीक है। तो ये तो आपको पता है क्वार्टर डिविल में आते हैं, हैबिटेट लॉस और फ्रेगमेंटेशन तो ऑलमोस्ट एक ही में आते हैं। तो इसका सही आंसर जो है वो है को एक्सटेंशन। को एक्सटेंशन मतलब साथ साथ एक्सटिंक्ट हो जाना, ठीक है। तो मतलब एक स्पीशीज जब एक्सटिंक्ट हुई तो उसके साथ उसके जुड़ा प्लांट एनिमल भी एक्सटिंक्ट हो गया, इस फिनोमेना कहते हैं को एक्सटिंक्शन। नंबर 16 देखिए, plant comprise not more than, तो जितनी टोटल स्पीशीज है प्लांट का कितना रेशियो है? 20% है, 32% है, 22% है कि 50% है? सही आंसर क्या है? सही आंसर है 22%। 22% आउट ऑफ ऑल स्पीशीज क्या है? प्लांट्स हैं। ओके, नंबर 17 देखिए, क्वेश्चन नंबर 17 कह रहा है reserve food material of fungi. तो फंजाई का जो रिजर्व खाना होता है, रिजर्व फूड मटेरियल होता है, वो क्या होता है? क्या उसके अंदर प्रोटीन होता है, ग्लाइकोजन होता है, ग्लाइकोजन एंड ऑयल बॉडीज होता है कि स्टार्च होता है? तो फंजाई का रिजर्व फूड मटेरियल होता है ग्लाइकोजन एंड ऑयल बॉडीज। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर है। ओके, और 18 देखिए, अमेज़न शॉपिंग वाला नहीं है, अमेज़न रेन फॉरेस्ट है, ठीक है। तो अमेज़न रेन फॉरेस्ट जो है वो कंसीडर किया जाता है लंग्स ऑफ द प्लानेट, को कहते हैं लंग्स हैं प्लानेट के, ठीक है, हमारे अर्थ के ये फेफड़े हैं Amazon rain forest. As they contribute about dash percent of oxygen in our atmosphere. तो पूरे जो एटमॉस्फेयर में ऑक्सीजन का रेशियो है उसमें जो है इतना परसेंट ऑक्सीजन जो है अमेज़न रेन फॉरेस्ट से आता है, 10%, 20%, 30% की 25%। सही आंसर इसका क्या है? 20%। तो 20% ऑक्सीजन हमारे पूरे प्लानेट का अमेज़न रेन फॉरेस्ट के पेड़ों से आता है, इसीलिए उसको लंग्स ऑफ द प्लानेट या फेफड़े कहे जाते हैं हमारे अर्थ की। नंबर 19 देखिए, most common and advance type of conjugation in spirogyra. तो बात हुई स्पाइरोगायरा में कौन सा मोस्ट कॉमन और एडवांस टाइप ऑफ कॉन्जुगेशन पाया जाता है? Scalariform, indirect lateral, direct lateral या ऑल ऑफ the above. ठीक है, तो इसका सही आंसर है स्केलेरीफॉर्म। स्केलेरीफॉर्म कॉन्जुगेशन सबसे कॉमन और एडवांस टाइप ऑफ कॉन्जुगेशन है जो कि स्पाइरोगायरा में पाया जाता है। क्वेश्चन नंबर 20 देखिए, क्वेश्चन नंबर 20 कह रहा है कि the major cause of loss of number of migratory birds is. Migratory birds कौन होती है? जो उड़ के आती हैं दूसरे देशों से, अपने भारत में भी बाहर से उड़ के आती हैं, सर्बिया से उड़ के आती हैं ना, तो उनमें नंबर की कमी हो रही है। Major cause of loss of number, ऐसा क्यों हो रहा है? पेस्टिसाइड्स की वजह से हो रहा है कि क्लाइमेट चेंज की वजह से हो रहा है कि बैड वेदर से हो रहा है कि हैबिटेट के लॉस से हो रहा है? मेजर रीजन क्या है? तो ऐसे सभी रीजन सही लग रहे हैं, लेकिन मेजर रीजन है loss of habitat. Habitat loss हो रहा है, इस वजह से माइग्रेटरी बर्ड्स का नंबर भी घट रहा है। एक्सटेंशन की एक बहुत प्रोमिनेंट वजह जो है लॉस ऑफ हैबिटेट या फ्रेगमेंटेशन होती है। नंबर 21 देखिए, कुछ हटके, when moss spores germinate they form. जब मॉस के स्पोर जर्मिनेट करते हैं तो क्या बनते हैं? कैप्सूल बनते हैं, राइजॉइड्स बनते हैं, प्रोटोनेमा बनता है कि लीफी गैमेटोफाइट बनता है? क्या बनता है मॉस स्पोर जर्मिनेट करता है? प्रोटोनेमा। ये क्वेश्चन नंबर 22 इकोसिस्टम का क्वेश्चन है। पिरामिड जानते ही हैं आप, pyramid of numbers in pond. जो पॉन्ड होता है तालाब, तालाब का जो इकोसिस्टम होता है वहां जो पिरामिड बनता है कैसा होता है? Pyramid of numbers in a pond ecosystem में कैसा होता है? इरेगुलर होता है, अपराइट होता है, इन्वर्टेड होता है कि स्पिंडल शेप होता है? इसका सही आंसर क्या है? अपराइट। जैसा पिरामिड होता है उसी शेप का जो है आपका पॉन्ड का इकोसिस्टम होता है, अपराइट एकदम। 23 देखिए, in a biotic community the primary consumers in an ecosystem is. तो कह रहे हैं एक इकोसिस्टम में प्राइमरी कंज्यूमर्स कौन होते हैं? प्राइमरी कंज्यूमर सबसे पहले जो कंज्यूम करते हैं, ठीक है, कार्निवोर्स होते हैं, ओमनीवोर्स होते हैं, डेट्रिटिवोर्स होते हैं कि हर्बीवोर्स होते हैं? इसका आंसर है herbivores. Herbivores are the primary consumer. सबसे number 24, which one of the following types of organism occupy more than one trophic level in pond ecosystem?
फिर वही बात आ रहा है, एक तालाब के इकोसिस्टम में कौन सा ऐसा ऑर्गेनिज्म है जो एक से ज्यादा ट्रॉफिक लेवल पे आता है? जू प्लैंकटन, फ्रॉग, फिश की फाइटोप्लैंक्टन। सही आंसर क्या है इसका? देखिए फिश है। वो क्यों है? देखिए कुछ फिश ऐसी होती हैं जो सेकेंडरी कंज्यूमर होती हैं। क्या होती हैं? सेकेंडरी कंज्यूमर होती हैं, ठीक। लेकिन कुछ फिश जो है टर्शरी कंज्यूमर भी होती है। तो दो लेवल हो गए। अब वो कैसे होती है? तो टर्शरी कंज्यूमर क्या होती है? वो बड़ी फिश होती हैं, जो बड़ी फिश होती हैं जो छोटी मछलियों को खा जाती हैं, जो छोटी मछलियों को खा जाती हैं। तो सेकेंडरी कंज्यूमर भी होती है, टर्शरी कंज्यूमर भी होती है। टर्शरी कंज्यूमर वो फिश है जो छोटी मछलियों को खाएं। तो मछलियां दो लेवल पे आ रही हैं, एक सेकेंडरी कंज्यूमर लेवल पे और टर्शरी कंज्यूमर लेवल पे, इसलिए दो ट्रॉफिक लेवल ले रही हैं। तो इसलिए fish is the right answer, जो एक से ज्यादा ट्रॉफिक लेवल लेती हैं पॉन्ड में, तालाब। 25 देखिए, ऐसे क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लीजिएगा, कई वेरिएशन आ सकते हैं इसकी कि ब्रायोफाइट डिफर फ्रॉम टेरिडोफाइट्स। अब आपको सबका डिफरेंस पता होना चाहिए, ऐसे क्वेश्चन आ सकते हैं। तो ब्रायोफाइट टेरिडोफाइट से कैसे डिफरेंट होते हैं? Lack of vascular tissue, swimming antherozoids, independent gametophyte की आर्केगोनिया, किस चीज से डिफर करते हैं? ठीक है, तो ब्रायोफाइट्स और टेरिडोफाइट्स में मेजर डिफरेंस होता है वो होता है लैक ऑफ वैस्कुलर टिश्यू। तो ऐसे आप सभी में आपस में देख लीजिएगा कि क्या डिफरेंसेस होते हैं, जैसे आपको आसानी रहे, पता रहे किसमें क्या होता है और किसमें क्या नहीं होता। जैसे ऐसा कोई भी क्वेश्चन आए तो आपको आसानी रहे। तो फ्रेंड्स हमारे थे आज के क्वेश्चन, बने रहिए हमारे चैनल के साथ, सब्सक्राइब जरूर से कर लिए एंड बेस्ट।